1972 में जब चीन ने भारक पर अतिक्रमन किया तब बिटेन की एर स्ट्राइक जिफेंडर फोर्स के तरज पर नागरिक सुरक्षा कोर अर्थाद सिविल डिफेंस कोर की स्थापना हुई जिसका पहला उदेश था कि जब जब देश में आकरमन होंगे या किसी प्रकार की कोई भी प्राकरितिक आपदा होगी उस वक्त ये फोर्स देश के नागरिकों के लिए समर्पित होकर कारे करेगा इसके अंतरगत SDRF, Home Guards और नागरिक सुरक्षा कोर के volunteers होंगे जो की सीधे तोर पर जुले के जुलादिकारी के माध्यम से सुरक्षा तंत्रों के संबंदित होंगे लेकिन आज की वक्त में देखा जा रहा है कि नागरिक सुरक्षा कोर के अंतरगत, कई सुरक्षा समीतिया और नागरिक समीतिया जो कि स्वैच्छा से समाज के लिए समर्पित कारे करते हैं, संबंदित होकर कारे कर रहे हैं पूरे प्रदेश में देखा जा रहा है कि हर दस हजार लोगों पर एक नागरिक सुरक्षा कोर का जवान या ऐसे एक नागरिक सुरक्षा कोर के बौडन पर दस हजार लोगों की सुरक्षा का दायत वहे देश के कई हिस्सों में स्कोर के सदस्य वेतन भोगी रूप से कारे रथ हैं लेकिन उत्तर प्रदेश में आज भी नागरिक सुरक्षा कोर और उनके अंतरगत आने वाली समीतिया अवैतनिक हैं सिविल डिफेंस के अस्थापदा देवस के अउसर पर आज जितने मिहां कैडट्स हैं उन लोगोंने रैली निकाली है और साथी फ्लाइग वस्टिंग भी के गई है यह जो संस्था है बड़े लंबे समय से पिछले 57 वर्षों से लगातार जिन सेवा में लगी हुई है आंतरिक सुरक्षा के कारे में लगी हुई है और इसने अपने आपको अस्थापद करके बहुत अच्छा कारे करके दिखाया है जिस तरह से योजनाओं के प्रचार में भी लिपन प्रशार लिया जा रहा है और कि इस एक्टिविटी में इनको आगे लाने की योजनाओं को बना रहे है चुकि समाज में बहुत अच्छी पकड़ है इस पूरे स्था की तो इनका सहयोग हर कारे में लिया जा रहा है जो समाज से जुड़े हुए कारे हैं उसमें इनका सेहुग लिया जा रहा है इसके लिए प्रयास जा रही है जो भी हमारे नए लोग ऐसे चुक हैं उनकी eligibility चेक करके उनकी प्रक्रिया को भी आगे बढ़ाए जाएगा नागरिक शुरच्छा स्थापना दीवस के 97 स्थापना दीवस के उसर पर हम सरप्रथम आपको और सभी हमारे जो सेवल डिफेंस के लोग पूरे रास्टर में अपनी सेवाई समर्पित कर रहे हैं सबको अपनी शुकामनाय प्रशित करता हूं और यह organization 1962 में प्रादुर भा में आया चीन आक्रमन के बाद उसके बाद लगातार अपनी सेवाई रास्ट को समाच को समर्पित कर रहा है रास्ट में जितने भी आपदाएं या जिस तरीके से युद्धकालीन परिस्थितियों में जो भी समस्याएं आती हैं उससे निपटने के लिए संस्था को इस organization का निर्मान किया गया था और तब से 57 साल हो गए तब से लेके अनवरत यह अपनी सेवाई समाच में रास्ट को समर्पित कर रहा है और जितनी भी आप देखते होंगे कि चाहे वो देवी आपदा हो चाहे वो प्राकृतिक आपदा हो चाहे वो मानोकृत आपदा हो और कोई भ पहिंस की अस्थापना 1962 में 6 दिसंबर को हुई थी और उस समय जो इस्तितियां थी हमारे देश के उपर वाही आक्रमन से संबंदित तो हवाई हमले से बचाओ के लिए अगर इंटर्नल कहीं बंबार्डिंग हो जाती है तो उसको कैसे मैनेज किया जाए लोगों का मनोबल बनाये रख्या जाए आवस्यक आवस्वक्ताओं की जो पूर्तियां है जनरल सप्लाई है उसको अनवरत चालू रखा जाए कोई पेनिक न फैले इसके लिए एक इस विभाग की अस्थापना की गई और तब से लेकर के अनवरत ये आज तक 58 इसकी एनवरसरी हम लोग मनाने जा रहे हैं और आज के उसर पर हमारे इसके क्यानाम जिले की जो हमारी आवस्यक सेवाएं हैं वो सब इसमें प्रतिभाग करती हैं जिला अधिकारी महोदे द्वारा आज इसका भजारों किया जाता है और जो भी हमारे वार्डन सेवा के